नमस्कार दोस्तों राधे राधे आश्म कलेक्टिप्स में आप सबी दर्शिकों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम फिर उपस्तित हैं एक बहुत ही नए रोचा प्रिसया के साथ आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि यदि कोई व्यक्ति को सपने में कुट्टे के द्वारा काटना जाता है या उस चाटा जाता है तो आखिर इसके क्या संकेत होते हैं दोस्तों इससे पहले कि हम आगे बढ़ें अगर आप नए हैं अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया है तो जल्दी से करते ताकि इस तरह की रोचक और मदबून जानकानिया आपको मिलती रहेंगे दोस्तों सपनों के बारे में अक्सर ही यह कहा सुना जाता है कि यह सही होते हैं और हमारे जीवन से संवन्दित होते हैं यानि कि हर सपने का कोई न कोई अर्थ होता है कई बार तो सपने शुग और असुग तक का संकेत दे देते हैं तो जैसे हर सपने का अपना एक अर्थ होता है ठीक वैसे ही अगर सपने में आपने भी कुत्ता दिखाई दे या आपको किसी कुत्ते के द्वारा काटा जाता है अखिर इसके क्या संकेत होते हैं दोस्तों कुट्टा वफदारी और समर्पन का प्रतीक माना जाता है यह अपने मालिक के प्रती पून रूप से समर्पित होता है उनके सुख और दुख के ऐसासों को यह सबसे पहले समझ लेते हैं यही वज़ा है कि अगर सपने में कुट्टा दिखाई दे तो यह सपना सागरात्मत माना जाता है लेकिन कुट्टे किस तरह दिख रहे हैं उनका भी अपना एक महतो और मतलब होता है अगर सपने में आपको एक कुटा दिखाई दे तो वह भी खुशी के मूड में हो तो यह अच्छा संकित माना जाता है यानि कि यह दर्शाता है की आपकी किसी पुराने मित्र से मुलकात होने वाली है इसके अलावा कई बार यह इस बात का भी संकेत देता है कि आप काफी अक्यले हैं और आप किसी फ्रेंड की तलास में हैं वहीं दूसरी और बात की जाए अगर आपको सपने में कई सारे कुटे एक साथ दिखें तो यह इस बात का संकेत देता है कि आपके परिवार आपको उनके साथ होना चाहिए यानि कि इस समय आपको बिना देर किये हुए अपनी फैमली के साथ खराब हुए रिस्ते को दोबारा अच्छा करने की जरुरत है दोस्तों अगर सपने में कोई रोता हुआ कुटा दिखाई दे तो कुटे का रोना तो बहुत ही अशुग माना जाता है इसका अर्थ होता है कि आपके किसी नकिसी मित्रे या सगे सम्मंदी के साथ कुछ नकुछ बुरा जरूर होने वाला है इसके अलावा यह सपन दोस्तों के साथ अलगाव का भी प्रतीक माना जाता है दोस्तों सपने में यदि कुत्ता आपको काट लेता है तो यह इस बात का सुच्चक होता है कि आपकी चल रही समस्याओं का अभी अंत होने वाला नहीं है अभी आपका कटिन समय जारी रहने वाला है आपको सयम और धैरिक के साथ काम लेना होगा और किसी पर भी आख मूंद कर भरोशा करने से बचना होगा सत्रू आपको बहुत अधिक नुकसान पहुचा सकते हैं इसलिए सतरक रहे दोस्तों वहीं अगर व्यक्ति सपने में खुते को चाकते हुए दिखता है तो उसे परशान होने की जुरत नहीं है यह एक सपन माना जाता है यह सपना इस और संकेत देता है कि आपको बहुत से लोगों से शहयोग मिलने वाला है मित्र संबंधी और कोई अन्य आपकी सहयता के लिए हमेशा तयार रहेंगे और आप कठनाईयों भरे समय से आसानी से निकल जाएंगे तो दोस्तों आज का वीडियो में आपने जाना कि कुट्ते डौगी से संबंधित बहुत सारी बात है वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक अवश्य कर दें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें ताकि इस तरह की रोचक और महत्पून जानकारियां आपको समय से मिलती रहेंगी धन्यवाद दोस्तों राधे राधे